आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सेल्फ consistent कैसे रहें, आज हम इस लेक्चर में जानेंगे। पर्सनालिटी डेवलपमेंट की क्लास है ये। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स पे लिंक दिया है, आप मुझे फॉलो करें। और ट्विटर पे भी हूँ, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में सबके लिंक्स दिए हुए हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो सेल्फ consistency की बात करें तो consistent हम रह नहीं पाते हैं और ये नॉर्मल है। देखिए, हम कोई मशीन नहीं है जो लगातार consistent, मशीन भी लगातार consistent नहीं रहती है, उसका भी परफॉर्मेंस गिरता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं, प्रोडक्टिविटी में बहुत ज़्यादा गिरावट है, जो आप प्लान्स बना रहे हैं वो सफल नहीं हो पा रहे, तब गड़बड़ है। तो आपको इसको सुधारना पड़ेगा। Consistent रहना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और आप देखेंगे ज़्यादातर लोगों की जो सक्सेस, जो सक्सेस लोग होते हैं, सक्सेसफुल लोग होते हैं, उनकी लाइफ का एक बहुत बड़ा मोटो होता है कि वो consistent रहते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सुबह से अपनी शुरुआत करिए। पहले तो डिसिप्लिन में आइए, मैं कई बार बोलता हूं जल्दी सोइए जल्दी जागिए। तो आपका मॉर्निंग रूटीन जो है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आप सुबह उठे, सबसे पहले तो सुबह उठ के मोबाइल वोबाइल थोड़ा सा ना देखें। देखिए आप मोबाइल देख लें, लेकिन पांच दस मिनट बाद देख लें। उठने के बाद थोड़ी गहरी सांस लें और अपने आप को ऑर्गेनाइज करें, रिलैक्स करें। आंख बंद करके एक दो मिनट पहले तो बढ़िया शुक्रिया करें, ठीक है, अच्छा भगवान को हाथ जोड़ें, भगवान का नमन करें, और फिर शांत रह के आप देखें, आप ये सोचें कि आज का दिन मेरा है और जो आपको करना है उसका प्लान बनाएं अपने मन में, और आप एकदम पॉजिटिविटी से बोले कि आज हो जाएगा, एकदम स्माइल के साथ, चाहे जितना भी आपका पिछला दिन कैसा भी गया हो। देखिए कोई भी प्रॉब्लम्स है ना वो आ, सब सॉर्ट आउट हो जाती है, वन बाय वन एक एक प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट आप कर सकते हैं। थोड़ा मोहल्ले में डिस्टर्बेंस आ गया इसलिए मुझे पॉज करना पड़ा। तो आ, आपकी सुबह बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो सुबह ही अच्छी कर लो। कहते हैं ना कि अगर दिन दिन ही शुरुआत ही खराब हुई, दिन ही खराब हुआ तो पूरा दिन वैसे ही जाता है। तो सुबह में अपने आप को ऑर्गेनाइज करके पानी आनी पियो बढ़िया से, और एकदम जैसे ही उठो थोड़ा सा अपने आप को ऑर्गेनाइज करके हल्का सा मेडिटेट करके ये सोचो कि आज अच्छा होगा, जो भी होगा अच्छा होगा। उसके बाद अपने दिन की शुरुआत करो। और उसके बाद फिर जब शुरुआत करोगे, शुरुआत में अब मैं बत, एक और चीज़ है कि सुबह जो सबसे पहली चीज़ आप किया करो, आप हल्का सा गुनगुना पानी पियो, है ना। इससे क्या होता है ना कि आप थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाते हैं, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी थोड़ा सा और अच्छे से, जो भी आप शुरुआत में पहले आप फ्रेश ही होंगे, है कि नहीं, बाथरूम जाएंगे तो आप समझिए कि आपका जो बॉडी है वो भी काफी बढ़िया रहती है, बढ़िया काम करती है। गर्म पानी इज वेरी इंपॉर्टेंट। हल्का गुनगुना पानी ना आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा रखता है, और अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा है तो आपका पूरा दिन ही बढ़िया जाता है, समझ गए। तो आ, हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये चीज आपने की, उसके बाद वो चीज करो। कभी-कभी क्या है ना कि हमको वो चीजें करनी पड़ती है जो हमको पसंद नहीं है। अब जैसे यूपीएससी की तैयारी तो इस दुनिया के हर एक इंसान को करनी है, लेकिन उसके लिए जो मेहनत लगती है वो कोई नहीं करना चाहता, है ना। डिसीजन बनाने बहुत आसान, डिसीजन लेने बहुत आसान है, एक फैसला लेना कि चलो मुझे यूपीएससी करना है, लेकिन आमतौर पे उसको पूरा करना बहुत मुश्किल है। तो वो चीजें करो जो आपको पसंद नहीं आ रही हैं, और वो चीजें करनी बहुत आसान है। अगर आपको पढ़ाई करनी है, आप ये देखो कि जैसे मान लो कि आपको अपने ऑफिस का काम करना है, वो डेफिनेटली आपको नहीं पसंद होगा, हो सकता है पसंद भी हो, लेकिन आप ये सोचो ना कि अगर आप उस ऑफिस के काम को बहुत अच्छे से कर दोगे तो आपको रिवॉर्ड कितना बड़ा मिलेगा। आप जो भी करते हो ना उससे सीखते हो, तो एक पॉजिटिव इंटेंट के साथ हमेशा चीजें करो। अगर देखिए आपको चीजें तो करनी ही है, सक्सेस होने के लिए आपको वो सारी चीजें करनी है जो आपको नहीं पसंद है। हर कोई चाहता तो है कि हम सक्सेस हो जाएं, हम करोड़ों कमाएं, अरबों कमाएं, अरे भैया उसके लिए बहुत मेहनत लगती है और वो चीजें आपको करनी पड़ेगी, आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा। तो अगर आप एकदम मरे मरे आओगे तब उससे कोई फायदा नहीं है। कंफर्ट जोन से आओ, जोश के साथ आओ और ये देखो कि आप कितना ज्यादा सीखोगे। भले ही यूपीएससी आप नहीं निकाल पाओ, देखो यार यूपीएससी में सक्सेस रेट बहुत कम होता है, अनप्रेडिक्टेबल सर्विस कमीशन है वो, ठीक है, 5 लाख में से हजार ही सिलेक्ट होते हैं हर साल। तो आप ये समझो कि अगर आप यूपीएससी में मान लो अगर नहीं सिलेक्ट हुए तो जो आपने सीखा है, कितनी नॉलेज भर गई है, आप एक इंटेलेक्चुअल हो गए हो, वो जिंदगी भर आपको काम देगी। तो अगर आप कोई ऐसी चीज कर रही हो, कर रहे हो जो आपको नहीं पसंद है, आप ये समझो कि उस चीज को करने से आप कितना सीखोगे। पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव इंटेंट रखो हमेशा हर एक चीज में। दूसरी चीज कि, अ, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, सिंपल सी बात है कि अपने रिजल्ट पे फोकस मत करो, है ना, प्रोसेस को एंजॉय करो। जैसे यूपीएससी का एग्जांपल ले लो, ये प्रोसेस आपको बहुत कुछ सिखा देता है, आपको एक फाइटर बना देता है। ये 2-3 साल की जो जर्नी है ये आपको बहुत जबरदस्त तरीके से लड़ना सिखा देती है परिस्थितियों से, और आप इस प्रोसेस को एंजॉय करो। आप बहुत सारे दोस्त भी बनाते हो, आप बहुत सारी नई नई चीजें सीखते हो। हमेशा अपना 100% दो। ज्यादातर टाइम क्या होता है, और ये देखिए जो मैं आपको चीज बताता हूं ना, ये वाकई में इंप्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम आपको सिर्फ गाइड कर सकते हैं, बाकी आपके ऊपर है कि आपको करना क्या है। ये सब करने लगोगे तो आपकी लाइफ तुरंत सुधर जाएगी। तो जब आप कोई भी प्रोसेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हो, है ना, फोकस करते हो, तो आप रिजल्ट हमेशा हम पहले रिजल्ट ही सोचते हैं कि चलो ठीक है अगर हम ये निकाल लेंगे, ये हो जाएगा तो इतना अच्छा मेरी जिंदगी सुधर जाएगी। लेकिन दोस्तों उस रिजल्ट से ज्यादा आप अपने काम पे फोकस करो। अगर आपको बैंक का, का, बैंक का एग्जाम निकालना है तो आप ये सोचो कि आप दिन में कितना ज्यादा पढ़ोगे, है ना, कितना, कितनी जल्दी आप सिलेबस को कंप्लीट करोगे, कितने सवाल लगाओगे। तो कोशिश करो कि आप अपना 100% दो। जैसे मैं आपको अपनी, अपनी जैसे जब 2 साल पहले हमने चैनल शुरू किया था अब होता क्या है, बहुत सारे लोग यूट्यूब शुरू करते हैं। अब हालांकि मैं स्टडी आईक्यू पे पढ़ाता हूं, आपको पता ही है, वहां पे सब कुछ बढ़िया ही चल रहा था। दो साल पहले मैंने शुरू किया तो बहुत लोगों को पता भी नहीं था। तो क्या था कि शुरुआत के एक साल तो मेरा चैनल बढ़ा ही नहीं, डेढ़ साल क्या एक क्या डेढ़ साल मेरा चैनल नहीं बढ़ा, है ना। तो अब होता क्या है कि बहुत लोग इसको यूट्यूब को छोड़ देते हैं। अब इसी दौरान मुझसे बहुत लोगों ने पूछा कि मुझे यूट्यूब करना है, मुझे यूट्यूब करना है, मुझे यूट्यूब पे वीडियोस बनाने हैं, है ना। तो मैंने कहा बनाओ, लेकिन वक्त लगता है, इतना ध्यान रखो, और इस वक्त में आपको कंटिन्यूअस काम करना है। लेकिन उनका ये नहीं, एक मिलियन व्यूज हो जाएंगे, देखना बहुत जल्दी एक मिलियन हो जाएंगे, दो मिलियन, दस मिलियन हो जाएंगे और मैं एंटरप्रेन्योर बन जाऊंगा, मैं अपनी कंपनी खोल लूंगा। मैंने कहा बिल्कुल ये सब होता है, लेकिन इसमें थोड़ा वक्त लगता है, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। नहीं नहीं, पेशेंस तो ठीक है, लेकिन हम सबसे पहले हमारा जो टारगेट होगा वो मिलियंस का ही होगा। अब हुआ क्या कि जब उन्होंने काम करना शुरू किया, रिजल्ट से इतने ज्यादा ऑब्सेस्ड थे, एक महीने के अंदर अंदर यूट्यूब छोड़ के भाग गए। छह सात वीडियोस बनाए, जब देखा कि कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा, भाग गए। ऐसे काम नहीं चलता। मैंने दोस्तों मेरा डेढ़ साल तक चैनल जो है वो बिल्कुल ग्रो ही नहीं किया, लेकिन मैं लगातार काम करता रहा। बहुत लोगों ने मुझसे ये भी बोला कि देखो तुम स्टडी आईक्यू पे पढ़ा रहे हो, वहीं पढ़ाओ, क्यों अपना चैनल खोल रहे हो, क्यों अपनी कंपनी खोल रहे हो, क्या है अपना, अभी तुम वहीं पे पढ़ाओ, चैनल ग्रो नहीं कर रहे। लेकिन मैं मैंने हार नहीं मानी, मैं लगातार काम करता गया, क्वालिटी कंटेंट देता गया, एम लक्ष्मीकांत डाल दी, ज्योग्राफी डाल दी, हिस्ट्री डाल दी, करंट अफेयर्स डाल दिए, सब डाल दिया, सब कुछ डाल दिया। और आज देखिए चैनल बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। डेफिनेटली सबसे बड़ा जो शुक्रिया मैं अदा करूंगा वो आपका है। लेकिन चैनल ग्रो हो रहा है ना, दो लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं और भगवान ने चाहा तो जून जुलाई तक एक मिलियन भी हो जाएंगे। तो ये होता है जब आप रिजल्ट से ज्यादा ऑब्सेस नहीं होते और अपने काम पे ज्यादा फोकस करते हैं। और मैं हमेशा ये चीज मैंने ध्यान में रखी कि अगर मान लो चैनल नहीं भी ग्रो हो रहा है तो क्या हो गया, अगर वो सौ लोग भी देख रहे हैं तो सौ लोगों को कितना कुछ जानने को मिल रहा है, प्लस मुझे कितना कुछ पता लग रहा है। मैं डेली पढ़ाई कर रहा हूं, मुझे पॉलिटी में संविधान के बारे में और अच्छे से जान रहा हूं, हर चीज हर वक्त नई चीजें मुझे पता लग रही हैं, इतिहास में और अच्छे से मैं घुस रहा हूं, तो मैं भी तो कितना सीख रहा हूं। तो सीखने के लिए हमेशा अपना काम करो, काबिल बन जाओगे तो अपने आप रिजल्ट आएंगे, समझे आप। एक और चीज है, अब ये देखिए, ये दोनों कॉन्ट्रेडिक्टरी है, पहला पॉइंट और तीसरा पॉइंट। पहले पॉइंट में लिखा है कि आपको वो चीजें करनी है जो आप नहीं करना चाहते हो। दूसरे पॉइंट, तीसरे पॉइंट में है आप वो चीजें करो जो आपको पसंद है। ये बहुत अच्छी बात है, consistent रहने के लिए ये आपको करना पड़ेगा, दोनों चीजें। देखिए ये तो कंपलसरी होता है, है ना, कि पढ़ना बड़ा मुश्किल टास्क है, लेकिन अगर आपको, आप जॉब भी कर रहे हो तो आपको पढ़ना पड़ेगा। मेरा दोस्त है, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, तो उसने अपना बीटेक किया, बीटेक करने के बाद उसकी जॉब लगी, लेकिन अब उसको स्विच मारना था, उसको ज्यादा पैसे कमाने थे, तो इंटरव्यू होता है ना उसके लिए, तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप टेस्टर होता है, उसमें एक ब्रांच होती है टेस्टर। टेस्टर से आप अगर क्लाउड कंप्यूटिंग में जा रहे हो तो क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा ना। एक चीज तो आप एकदम मन से निकाल दो, आपको अगर आपको जिंदगी में सक्सेस होना है ता उम्र सीखते रहना पड़ेगा, ता उम्र आपको पढ़ाई करनी है। आपको लगता होगा यूपीएससी निकाले तो पढ़ाई नहीं करनी, बेटा तब और पढ़ाई करनी है। अभी जो फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट आई है, इकोनॉमिक सर्वे आए हैं, वो सब यही ब्यूरोक्रेट्स तैयार करते हैं। तो और आपको पढ़ना, यूपीएससी आपको एक लॉन्ग प्रोसेस के लिए तैयार करता है कि आपको इतनी मेहनत करने के लिए, इससे दस गुना ज्यादा मेहनत करने के लिए तैयार रहना है। तो अगर आपको सक्सेस तो ता उम्र पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए हम कभी कई बार हमको वो चीजें करनी पड़ती है जो हमको पसंद नहीं है। फिर आप वो भी चीजें करो जो आपको पसंद है। जैसे मान लो कि आप बहुत ज्यादा परेशान हो गए, ठीक है, कभी हमेशा यह सबके साथ होता है, तो आप अगर आपको गाना गाना पसंद है गाना गा लो, घूमना पसंद है घूम लो, वैकेशन ले लो, है ना, जो भी आपको करना अच्छा लगता है, पेंटिंग अच्छा लगता है तो पेंटिंग करो, ठीक है, करो, जो आपको पसंद है वो करो। और अगर वो आपने प्रोफेशन बना लिया तो तो वो दस गुना ज्यादा प्रोडक्टिविटी तो बढ़ी जाती है। चौथा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा अक्सर लोग ये बोलते हैं कि आ, अपने पास्ट में लेके उलझे रहते हैं। देखो एक चीज मैं आपको बहुत क्लियर कर दूं, आप बहुत लकी हो कि आपके पास दो हाथ है। आपको लग रहा होगा कि अरे यार क्या बकवास, यही हमेशा एग्जाम्पल देते हो। बेटा सच बोल रहा हूं, जिस दिन ये चीजें नहीं होती ना उस दिन आपको पता लगता है कि मैंने क्या खो दिया है। आप चल रहे हो, आप सांस ले रहे हो, आप इस दुनिया में हो, बढ़िया इंजॉय कर रहे हो, उसके बावजूद अगर आप रो रहे हो अपने पास्ट को लेके तो समझ लीजिए बहुत बेकार चीज है ये। कई बार मैंने बहुत सक्सेसफुल लोगों को देखा है जो काफी पढ़े लिखे हैं। एक मेरा फ्रेंड है, वो काफी बैंक में बहुत अच्छी पोस्ट पे है, और वो हमेशा परेशान रहता है कि यार ये नहीं है वो नहीं है। अरे देखो आपके पास क्या है, जिस बैंक पे हो आप, जिस पोस्ट पे हो आप, उसके लिए हर साल बीस बीस तीस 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 लाख लोग तैयारी करते हैं घर से दूर जाके। तो जो आपके पास उसको वैल्यू करो। नेगेटिव पास्ट हर किसी का होता है और हर किसी का टाइम वेस्ट होता है। मैंने चार साल रिलेशनशिप पे बर्बाद कर दिए, मैंने दो साल इधर बर्बाद कर दिए। अरे यार ये नॉर्मल है, ये लाइफ है, ये होगा ही होगा। आपका समय बर्बाद होगा तभी तो आप सीखोगे। कर्ण और कृष्ण का संवाद मैं आपको बताता हूं। कर्ण ने कृष्ण से बोला, जब कृष्ण कर्ण के पास गए कि आप पांडवों की तरफ आ जाओ, तो कर्ण ने बोला कि मैं क्यों पांडवों की तरफ आऊं, क्योंकि भाई कर्ण सबसे बड़े बेटे थे ना, कुंती के सबसे बड़े बेटे थे, और कर्ण जो है वो कौरवों की तरफ से युद्ध लड़ रहे थे। लेकिन कुंती ने शुरुआत में ही कर्ण को, क्योंकि वो उनके अवैध बच्चे थे ना, सूर्यपुत्र थे वो, तो उन्होंने उनको छोड़ दिया था बचपन में ही। तो कर्ण ने यह बोला कि मेरी मां ने मुझे बचपन में छोड़ दिया कृष्ण, आप मुझे बताओ, और मुझे हमेशा नीचे समझा गया, सूत पुत्र समझा गया, मैं सबसे श्रेष्ठ था हर चीज में, काबिलियत में, तब भी मुझे किसी में, किसी प्रतियोगिता में भाग नहीं लेने दिया गया। द्रौपदी के स्वयंवर में भी सबके सामने भरी सभा में मेरी बेइज्जती की गई। तो आप मुझे बताओ कि हमेशा मेरे साथ नाइंसाफी हुई है, तो मैं कैसे दुर्योधन का साथ छोड़ दूं? आज जो भी हूं मैं दुर्योधन की वजह से हूं। तो भगवान कृष्ण जो है वो मुस्कुराते हैं और बोलते हैं कि तुमको तो कम से कम तुम्हारी मां ने पाला ना, मेरा तो जन्म जेल में हुआ था, मैं तो जेल में जन्मा था, बचपन से ही जीवन अगल बगल जो था वो श्रापित था, कई बार मुझे बचपन से ही मारने की कोशिश की गई। 16 साल की उम्र में मैंने सीखना शुरू किया। तुमने तो सबसे बड़े गुरु गुरु परशुराम से तुमने शिक्षा ली है, मैंने तो शिक्षा ही नहीं ली। 16 साल में तो मैंने सीखना शुरू किया, जिससे मैं सबसे ज्यादा प्यार करता था वो तक मुझको नहीं मिली और बहुत दिक्कतें हुई। तो कहने का मतलब यह है, लाइफ सबके लिए अनफेयर है मेरे दोस्त। अगर आप सोच रहे हो आपके साथ ही ऐसा हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सबके साथ ऐसा हो रहा है। आप अगर उनके नजरिए से देखोगे ना, हर किसी को अपनी प्रॉब्लम बहुत बड़ी लगती है, लेकिन इस दुनिया में हर किसी के साथ हर कोई प्रॉब्लम से जूझ रहा है। ठीक है, कोई अगर अमीर इंसान है तो उसको दूसरी प्रॉब्लम है। तो लाइफ किसी के लिए फेयर नहीं होती, लेकिन आप उसको फेयर बना सकते हो अपने पास्ट को, जो हो गया सो हो गया। जैसे मैं अपना एटीट्यूड मेरा यही है कि भाई देखो जो हो गया बहुत अच्छा, मैंने सीखा, मैं भगवान को शुक्रगुजार हूं कि ऐसा वक्त दिया, मेरा अच्छा हो वक्त बर्बाद हो, कम से कम मैं सीखा। अगर मैं नहीं सीखता तो शायद आपके सामने यहां पे बैठ के आपको लेक्चर नहीं दे रहा होता। तो सीखना बहुत जरूरी है। तो अपने पास्ट को जो हो गया सो हो गया, उसको एम्ब्रेस करो और प्रॉब्लम्स को कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हो वो देखो, उसमें आपको consistency बढ़ेगी। फिर उसके बाद लगातार अपने आप को रिमाइंड करते रहो कि आपका पर्पस क्या है। कभी ये मत भूल, ये भूलो नहीं। जो चीज आपको करनी है आप उसके लिए अपने आप को लगातार रिमाइंड करते रहो। अगर आपको आईएएस निकालना है तो आप सोचते रहो कि मुझे आईएएस निकालना ही है, चाहे जो हो जाए। एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी होता है ना, तो मुझे आईएएस निकालना है, मुझे ये करना है, रिमाइंडर्स रखो, नहीं हो तो कहीं लिख लो। ये आपको फोकस होने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो ये कुछ चीजें हैं, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपने नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव पास्ट को जो हो गया सो हो गया, उसको लेट गो कर दो। तभी मैंने वो कैपिटल से भी लिखा है। तो आई होप आप समझे होंगे, कुछ टिप्स हैं सेल्फ consistency के लिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।